मंत्री सुक्देव पांसे ने कहा है कि कमलनाथ सरकार Right to Water Act लागू करने जा रही है मंत्री पांसे ने कहा कि पीम मूदी आधार की बात करते हैं, खाने की बात करते हैं लेकिन पानी की बुनियादी बात नहीं करते हैं, जबकि पानी का अधिकार उनकी प्रात्मिकता होनी चाहिए इन्हीं सब मुद्दो पर अनाधी टीवी के समवाद दाता ने मंत्री सुक्देव पांसे से खास बातचीत की सुनिये आज आओ सकता है आजादी के बात से लेकि आज तक सड़कों के मामले में काम हुआ बिजली के मामले में काम हुआ जिस पानी की बात करते है जो पानी इनसान की मुलबूत पुक्क्याओ सकता है बिजली पानी आओ सड़क माननी मुक्यमंत्री जी ने जब वो केंद्री मंत्री थे तो मद्य प्रदेश को सड़कों के लिए करूरो अर्बो रूपिया दिया, टू लेन, फोर लेन इस प्रदेश में बने, बिजली में हम सरपलस हो चुकिया है, पानी जहां हवा के बाद यदि मानव किया सकता होती है पानी, तो बोजन तो बात की बात है, लेकिन पानी के उप पर किसी ने ध्यान ने दिया, जैसी ही एसेश्वी मुख्यमंतरी जी ने सपत ली और इसको नंबर वन प्रायटी पर पानी को रखा, और उनोंने हमें निर्देशित किया कि पानी का अधिकार इस प्रदेश की जनता को दिया जा, केंदर में पूरूवरती जब कॉंग्रेस की सरकार हुआ करती थी, देश के प्रदान मंतरी मनमोन सिंग जी ने इस देश के प्रदेश की जनता को बड़े-बड़े अधिकार दिये, रोजगार गारंटी का अधिकार दिया, सुचना का अधिकार दिया, सिक्षा का अधिकार दिया, अधारकार्ड का अधिकार दिया, जो अधिकार सबसे पहले मिलना चाहिए वो अभी तक उपेक्चित रहा और उम्मानी मुख्यमंतरी आधनी कमलना जी की परिकल्पना है उसको हम साकार करने जा रहा है पानी का अधिकार इस प्रदेश की जनता को जल्दी से जल्दी एक्ट बना कर देने का हम प्रयास कर रहा ह यह तो थे हमारे साथ पी एची मंती सुखदे पांसे जनों ने कहा कि मुधी सरकार नहीं अधिकार को दे पाई हम देंगे पानी का अधिकार तक जनता को पानी के लिए परिशान ना होना पड़े वो की बुनियारी ज़रूरत पानी होती है कैमरा परस्ट सथीज के साथ वैफब गुपता अना चाहिए